मुरादाबाद के भीकनपूर बग्गा गाउं में उस समय हड़कम मज गया जब तेरवी की दावत में लड़ू खाने से गाउं के लगभग देड़ सो लोग बिमार हो गए अनाना फानल गाउं में मेडिकल कैम्प लगा कर मरीजों का इलाज किया गया और आदा दर्जन गंभीर मरीजों को हस्पताल में रैफ़र करके भरति कराया गया दरासल घडी थाना शेत्र के गाउं भिकनपूर निवासी कल्लू की मा का देहानत हो गया था गाउं में ही उनकी तेर्वी का भोजन रखा गया था जिसमें बड़ी तदात में ग्रामीनों की दावत की गई थी बताया जा रहा है जैसे की गाउं के लोग तेर्वी की दावत खाकर घर लोटे तो उनकी तब्यद बिगड़ने लगी और ग्रामीन अनान पानन में इधर-उधर इलाज के लिए पहुँचने लगे जैसे ही इसकी सूचना स्वास्त विभाग को लगी स्वास्त विभाग की टीम तुरंद मोके पर पहुँच गई और ग्रामीनों का इलाज कर शुरू कर दिया फूट पॉईजनिंग का शिकार लगबग 6 लोगों की हालत अधिक गंबीर होने के कारण उन्हें हस्पताल में भर्ति कराया गया जहां उनका उपचार किया जा रहा है क्या खाने से हुआ है क्या प्रोग्राम का आ रहती है मेंना नाप डॉक्टर सौरव है मैं यहां पर शिकासा देकारी के पत्विन यूट हूँ हम लोग के सुबह सूचना मिले थी जिसके बाद हमने एक टीम बना के हम लोग तुरंत यहां से रवाना हो गया थे बीकन पर जाओ के आ बहां पर जाके हमने करीबेट्सों के गरीब मरीदों को देखा है जो कि पूटपोसने की शिकायत करा रहता है कल से उन सारे मरीदों को देखा है हुंका इंजक्षिन दवाइना से उपचार किया है वहां पर जो मरीज ठोड़े सीरियस हो रहते हैं उनको हम लोग ने एंबुलेंस के द्वारा यहां पर 108 और 102 के द्वारा यहां पर हमने कुंदर की ब्लॉग पर बुल्वा लिया है और जो सीरियस मरीज है उनका उप्चार अब यहां पर चल रहा है जिसके बाद इनकी तवियत खराब होई और इनके उल्टी और दस्त बहुत जादा होने लगे है इसकी बजी तो शरीर में पानी बहुत कम हो गया तो और सब बहुत बीमार हो गया अभी देखें जादा तर मरीज तो थोड़ा ठीक होने की कर्यार पर आ गया है उनको दवाईय हैं लेकिन जो सीरियस मरीज हैं उनको अपने स्पताल में यहां पर उपचार दे रहे हैं और जो भी उनको इंफेक्शन है हमें लगता है कि दो थी निन में तोड़ा ठीक हो जाएगा बहतर हो गया गया ऐसे ही लेटेस्ट ख़बरे पानी के लिए सब्सक्राइब बटन पर क्लिक कर बेल आइकोन को दबाए